नमस्कार सभी को, मैं anil beniwal ours education के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आज की क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज की क्लास में हम वो क्वेश्चन करेंगे जो एग्जामिनर बार बार पूछता है और हर बार ये क्वेश्चन गलत होते हैं। क्यों? क्योंकि इन क्वेश्चन के अंदर सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन रहती है कि इसका राइट आंसर क्या रहेगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है, चाहे आप तैयारी कर रहे हो सीटी एग्जाम की या एस्टेट एग्जाम की, यानी जिन एग्जाम के अंदर Haryana GK पूछी जाती है उन सभी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले आपके सामने दिए गई है चार क्वेश्चन और चारों के चारों आपको ध्यान रखना है, चारों के आंसर जो है क्या रहेंगे। सबसे पहला सूरजकुंड मेला, सूरजकुंड झील, सूरजकुंड गुरुद्वारा और सूर्यकुंड मंदिर। एक और नोट कर लेना इसके अंदर कौन सा, सूर्य ग्रहण का मेला। ठीक है, तो ये वो क्वेश्चन है जिनके अंदर सबसे ज्यादा कंफ्यूजन रहती है। अब कौन सा कहां पर है वो चीजें हम इसमें पढ़ने वाले हैं। सूरजकुंड मेला जो कि सबसे बड़ा इंटरनेशनल क्राफ्ट मेला है, पहला जो है कैशलेस मेला कौन सा है वो सूरजकुंड मेला हो जाएगा, जिसकी शुरुआत अगर आपसे पूछे उन्नीस सौ सतासी में इसकी शुरुआत होती है। अभी हाल ही में दो हज़ार बाईस के अंदर मेला लगाया गया और मेला लगाया गया तो कब से कब तक लगा था, उन्नीस मार्च से चार अप्रैल लगा था। क्यों अब क्यों इंपॉर्टेंट है ये डेट? क्योंकि ये पहली बार हुआ है जब मार्च और अप्रैल के महीने में ये मेला लगा है, वरना ये सिर्फ और सिर्फ फरवरी के महीने में सूरजकुंड के मेले का आयोजन किया जाता था। कहाँ पर लगता है? फरीदाबाद के अंदर। बिल्कुल ये ध्यान रखना है और आप सभी जानते भी हैं, फरीदाबाद के अंदर सूरजकुंड मेला लगता है। अभी जो आपका लगा था मेला वो कौन से नंबर का था? पैंतीसवें नंबर का। और इस पैंतीसवें नंबर में अगर आपसे पूछे थीम स्टेट जो है वो कौन सा था? जम्मू कश्मीर। और थीम कंट्री जो है वो कौन सा था? उज्बेकिस्तान जो है वो थीम कंट्री था। इस बार पैंतीसवें पैंतीसवें नंबर का सूरजकुंड मेला लगाया गया था फरीदाबाद के अंदर। नेक्स्ट आता है सूरजकुंड झील, जिसको दसवीं शताब्दी के अंदर बनाया था, तोमर वंश का शासक था और कौन था? सूरजपाल तोमर, और इसके द्वारा इसको बनाया गया था। और ये कहाँ पर है सूरजपाल तोमर? सूरजपाल तोमर, तो ये कहाँ पर रहेगी सूरजकुंड झील? ये भी आपकी फरीदाबाद के अंदर जो है वो रहेगी। ठीक है, अब नेक्स्ट बारी आती है सूरजकुंड गुरुद्वारा की। तो सूरजकुंड गुरुद्वारा आपको ध्यान रखना है ये कहां पर रहेगा? अंबाला के अंदर सूरजकुंड गुरुद्वारा जो है वो रहेगा। कहां पर? अंबाला के अंदर। इसके बाद नेक्स्ट पूछा जाता है कि सूर्यकुंड मंदिर जो है वो कहां पर है? तो सूर्यकुंड मंदिर कहां पर हो जाएगा? ये है यमुना नगर के अंदर। और यमुना नगर में भी आपसे पूछे तो यमुना नगर के जगाधरी के अंदर, और यमुना नगर के जगाधरी में भी आपसे पूछे तो इसके बुढ़िया में, और बुढ़िया में भी अगर एग्जैक्ट लोकेशन पूछे तो ये है अमदालपुर के अंदर। ये आपकी जो यमुना नगर की जो हरियाणा टूरिज्म की ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर भी ये दिया गया है कि यमुना नगर के जगाधरी के बुढ़िया के अमदालपुर के अंदर सूर्यकुंड मंदिर जो है वो है, जहां पर पांडव जो है वो यहां पर रुके थे। तो ये सूर्यकुंड मंदिर जो वो कहां पर? यमुना नगर के अंदर हो जाएगा। इसके बाद आपसे पूछता है सूर्य ग्रहण का मेला कहां पर लगता है? कुरुक्षेत्र के अंदर। अभी हाल ही में ये मेला लगा था इसी महीने।
तो सूर्य ग्रहण का मेला कुरुक्षेत्र के अंदर, मंदिर अगर आपसे पूछे तो यमुनानगर के जगाधरी में, सूर्यकुंड सूरजकुंड गुरुद्वारा अंबाला के अंदर हो जाएगा, झील फरीदाबाद में, मेला फरीदाबाद में। तो इस तरह के क्वेश्चन इस क्लास के अंदर हम करने वाले हैं जिनमें सबसे ज्यादा कंफ्यूजन रहती है कि वो आपका कहां पर है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके सामने दिया गया कल्पना चावला। तो कल्पना चावला जिनका जन्म अगर आपसे पूछे, पहली बात इनका जन्म होता है 1 जुलाई 1961 को करनाल में इनका जन्म जो है वो होता है। और उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर कल्पना चावला का किसमें, नासा के अंदर इनका चयन हुआ था, ठीक है। इसके बाद जब ये पहली बार गई थी अंतरिक्ष के अंदर तो कब गई थी, उन्नीस सौ सत्तानवे के अंदर पहली बार अंतरिक्ष के अंदर गई थी कल्पना चावला। दूसरी बार ये कब गई थी, तो सोलह जनवरी दो हज़ार तीन को दूसरी बार ये अंतरिक्ष के अंदर गई थी, सेकंड बार। और सेकंड बार में वापस आते समय एक फरवरी दो हज़ार तीन को इनकी जो है मृत्यु हो जाती है। यान था कौन सा, कोलंबिया यान। तो ये ध्यान रखना है। पहली बात तो नासा में चयन हुआ उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर। ये गई कब थी, तो सोलह जनवरी दो हज़ार तीन को ये अंतरिक्ष में गई थी, वापिस आई थी एक फरवरी दो हज़ार तीन, यानी कि एक दो तीन सीक्वेंस में है ना, एक दो तीन। तो एक दो तीन, एक फरवरी दो हज़ार तीन को ये वापिस आते समय इनकी मृत्यु हो जाती है। कल्पना चावला जिनका संबंध रहेगा कहाँ से, करनाल से। वहीं पे आपसे पूछे कल्पना चावला ऑडिटोरियम, कल्पना चावला तारामंडल कहाँ पर है, ये कुरुक्षेत्र के अंदर जो है वो हो जाएगा। तो ये ध्यान रखना है, संबंध कल्पना चावला का करनाल से, और ऑडिटोरियम या तारामंडल आपसे पूछे तो कहाँ पे, कुरुक्षेत्र के अंदर। कल्पना चावला के नाम पर एक मेडिकल कॉलेज भी है जो कि आपका कहाँ पर है, ये कुटेल करनाल के अंदर है, कुटेल करनाल में, जिसकी स्थापना कब होती है, एग्जाम में पूछा गया था दो हज़ार सत्रह में कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज की स्थापना की जाती है। नेक्स्ट आपके सामने कंफ्यूजिंग वाला क्वेश्चन जो रहेगा कि कर्ण झील, कर्ण का टीला, कर्ण का किला, गौ कर्ण का तालाब। देखो कर्ण झील अगर आपसे पूछे तो कहां पर है, कर्ण झील पूछे, कर्ण स्टेडियम अगर आपसे पूछे तो ये कहां पर है, ये करनाल के अंदर हो जाएगा, ठीक है, करनाल में। इसके बाद पूछा गया कर्ण का टीला, तो कर्ण का टीला अगर आपसे पूछे तो ये कहां पर है, ये मिर्जापुर के अंदर, यानी कि कहां पर, कुरुक्षेत्र के अंदर। और कर्ण का किला भी पूछे तो भी कहां पर है, कुरुक्षेत्र के अंदर। कर्ण नगरी हम करनाल को बोलते हैं, कर्ण झील जो है वो करनाल के अंदर है, जिसका दूसरा नाम चक्रवर्ती झील भी है। कर्ण का किला और टीला ये दोनों के दोनों कहां पर है, दोनों के दोनों कुरुक्षेत्र के अंदर हो जाएंगे। उसके बाद आपसे ये पूछता है गौकर्ण का तालाब जो है वो कहां पर है, ये रोहतक में गौकर्ण का तालाब हो जाएगा। और इसके बाद एक और पूछता है कर्णकोट का किला, तो कर्णकोट का किला जो है ये कहां पर है, ये भट्टू बुआन फतेहाबाद के अंदर है, फतेहाबाद की रतिया के अंदर, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, ये आपको इनमें से क्वेश्चन जब आए तो आपको सारी चीजों के बारे में पता होना चाहिए कौन सा कहां पर है। नेक्स्ट नेक्स्ट आपके सामने दिया गया गीता जुत्सी, गीतिका जाखड़ और गीता फोगाट, हरियाणा के आपके प्लेयर है और इन सभी के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले गीता जुत्सी, गीता जुत्शी के बारे में एक चीज आपको ध्यान रखनी है, प्रथम भीम अवार्डी, प्रथम भीम अवार्डी महिला। आप सभी जानते हैं हरियाणा के अंदर सबसे बड़ा जो पुरस्कार दिया जाता है वो कौन सा, भीम अवार्ड दिया जाता है। और इसमें जो खेलों के अंदर, और गीता जुत्शी जो है इनका संबंध पूछे आपका किससे है, एथलेटिक्स से इनका संबंध हो जाएगा, किससे, एथलेटिक्स से। इसके साथ ही गीता जुत्शी इनको दिया गया उन्नीस सौ छिहत्तर के अंदर अर्जुन अवार्ड दिया गया और ये अर्जुन अवार्ड लेने वाली हरियाणा की पहली महिला जो बनी है वो कौन, गीता जुत्शी बनी है अर्जुन अवार्ड। इसके साथ ही इनको दिया गया उन्नीस सौ तिरासी के अंदर पद्मश्री और ये पद्मश्री लेने वाले भी हरियाणा की पहली महिला जो बनी है, पद्मश्री जीतने वाली हरियाणा की पहली महिला बनी है गीता जुत्शी। तो ये चीज इनके बारे में ध्यान रखना है, संबंध इनका किससे है, एथलेटिक्स से ये संबंध रहेगी। नेक्स्ट पूछा जाता है गीतिका जाखड़। गीतिका जाखड़ जो अगर इनका बारे में पूछा जाए तो इनका संबंध किससे है, इनका संबंध हो जाएगा कुश्ती से, ठीक है। इसके बाद गीतिका जाखड़ जो है इनको भी दो हज़ार पाँच के अंदर अर्जुन अवार्ड दिया गया और ये अर्जुन अवार्ड लेने वाली पहली जो कुश्ती की खिलाड़ी जो है वो कौन सी हो जाएगी, गीतिका जाखड़ हो जाएगी, ठीक है। इनका संबंध किससे है, कुश्ती से। गीता जुत्शी का एथलेटिक्स से। अब बारी आती है किसकी, गीता फोगाट की, एक रेसलर है और इनका अगर आपसे पूछे गीता फोगाट ओलंपिक में खेलने वाली प्रथम महिला कौन बनी थी, गीता फोगाट, चरखी दादरी के बलाली से जिनका संबंध जो है वो रहेगा। तो ये सारी चीजें इनके बारे में थी, ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आपके सामने जो दिया गया है यहाँ पे गीतिका जाखड़ और गीता फोगाट दोनों के दोनों आपकी कुश्ती रेसलर से संबंध इनका हो जाएगा और गीता फोगाट संबंध आप सभी जानते हैं चरखी दादरी के बलाली से इनका संबंध जो है वो रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट, और इनके कोच कौन, महावीर फोगाट, इन्हीं के पिता जो द्रोणाचार्य अवार्ड से भी सम्मानित हो चुके हैं। हरियाणा में सबसे ज्यादा गुरुद्वारे जो है वो कहाँ पे है, तो हरियाणा में सबसे ज्यादा गुरुद्वारे अगर आपसे पूछे तो कहाँ पर हो जाएंगे, अंबाला जिले के अंदर सबसे ज्यादा हरियाणा में गुरुद्वारे हो जाएंगे। और वहीं पे अगर आपसे पूछे गुरुद्वारों का शहर किसको बोला जाता है तो कैथल को गुरुद्वारों का शहर बोला जाता है। नेक्स्ट पंडित जसराज, तो पंडित जसराज के बारे में जो सबसे बड़ा डाउट जो रहता है एग्जाम के अंदर कि पंडित जसराज जिनका जन्म जो है वो कहाँ पर हुआ, तो इनका जन्म अगर वैसे देखा जाए तो पीली मंदोरी के अंदर इनका जन्म हुआ था और ये कहाँ पर पड़ता है, फतेहाबाद के अंदर जो पड़ेगा पीली मंदोरी। लेकिन HSSC के एग्जाम में जब भी क्वेश्चन आया था हर बार इसका जो राइट आंसर जो दिया गया था वो कौन सा, हिसार इसका राइट आंसर माना गया था, क्योंकि जिस समय पंडित जसराज जो इनका जन्म होता है आप सभी जानते हैं कि फतेहाबाद तो बाद में बना था, तो इसका मतलब उसी अकॉर्डिंग हिसार को ही HSSC ने हर बार प्रेफरेंस दी थी, तो ये ध्यान रखना इसका HSSC के अकॉर्डिंग हर बार आंसर हिसार आया था। अब अगर पूछा जाए तो आपको ये ध्यान रखना जब एनटीए एग्जाम ले रहा है तो फतेहाबाद इसका राइट आंसर होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद, और पंडित जसराज के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है इनका घराना कौन सा, तो मेवाती घराने से ये संबंधित हो जाएंगे और इनको किस नाम से जाना जाता था, रसराज के नाम से इनको जाना जाता था। कौन बोलते थे, अटल बिहारी वाजपेयी जो है पंडित जसराज को रसराज के नाम से संबोधित करते थे।
हरियाणा की छोटी काशी के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है और यहाँ पर सबसे बड़ी कंफ्यूजिंग जो होती है कि क्या छोटी काशी भिवानी को बोलेंगे या कैथल को बोलेंगे। तो देखिए छोटी काशी भिवानी को भी बोला जाता है किसके लिए, क्योंकि यहाँ पर मंदिरों की अधिकता है, यानी अधिक मंदिर होने के कारण छोटी काशी बोला जाता है किसको, भिवानी को। और आपसे ये पूछे कैथल को भी क्या बोला जाता है, छोटी काशी, क्योंकि इसके अंदर क्या है, नवग्रह कुंड जो है उनकी वजह से कैथल को भी छोटी काशी बोला जाता है। अब अगर दोनों ऑप्शन के अंदर आ जाए तो हमें राइट आंसर क्या करना है, तो यहाँ पे पहली बात तो या तो क्वेश्चन के अंदर ये दिया होगा कि मंदिरों की अधिकता के कारण छोटी काशी किसको बोलते हैं और नवग्रह कुंड के कारण छोटी काशी किसको बोलते हैं, तब तो आप राइट आंसर कर दोगे। लेकिन अभी पीछे सी एक स्टाफ नर्स का एग्जाम हुआ था हरियाणा में, शायद रोहतक के अंदर हुआ था, Rohtak staff nurse PG Rohtak का शायद एग्जाम था, उसके अंदर जब ये क्वेश्चन आया था और उसमें दोनों ऑप्शन दिए गए थे छोटी काशी में, तो जो राइट आंसर जो माना गया था वो भिवानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर माना गया था। वैसे पॉसिबिलिटी नहीं है कि अभी के एग्जाम में क्वेश्चन आए, लेकिन अगर आए तो ध्यान रखना एग्जाम में पहले आ चुका है ये, तब इसका राइट आंसर भिवानी माना गया था। लाट की मस्जिद अगर आपसे पूछे और एक फिरोज शाह की लाट अगर आपसे पूछे, तो दोनों के दोनों क्वेश्चन इनमें जो कंफ्यूजन रहती है, सबसे पहले जो लाट की मस्जिद, लाट की मस्जिद जो हरियाणा के कहाँ पर रहेगा, हिसार जिले के अंदर, और हिसार में आप सभी जानते हैं कौन सा है, गुजरी महल। और ये गुजरी महल जो है इसी के अंदर जो है वो आपकी रहेगी लाट की मस्जिद, जो आप देख सकते हैं ये आपके सामने है। तो ये जो आपका पिलर जो खड़ा है ना, इसको आपका क्या बोलते हैं, इसको अशोक की लाट, ये इसको लाट बोला जाता है, कौन सी, ये जो पिलर खड़ा है, और इसको आपका जो बोला जाता है ये आपकी कौन सी, लाट की मस्जिद हो जाएगी, जो हरियाणा के हिसार के अंदर आपका गुजरी महल में जो है वो रहेगी। ठीक है, इसके बाद आपसे ये पूछा जाता है फिरोज शाह की लाट, तो फिरोज शाह की लाट अगर आपसे पूछे जो कि कहां पर है, हरियाणा के फतेहाबाद के अंदर है। तो दोनों क्वेश्चन ध्यान से देखना, अगर पूछे लाट की मस्जिद कहां पर है तब जो है आपका राइट आंसर कौन सा रहेगा, लाट की मस्जिद हिसार के अंदर। और फिरोज शाह की लाट पूछे तो फतेहाबाद के अंदर आ जाएगी। किसने बनाया था आप सभी जानते हैं, फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। और फिरोज शाह तुगलक जो कब से कब तक शासन किया था इसने, तेरह सौ इक्यावन से लेकर और तेरह सौ अट्ठासी तक इसने जो वो शासन किया था, किसने, फिरोज शाह तुगलक ने, तुगलक वंश का शासक था। और लाट की मस्जिद पूछे हिसार, फिरोज शाह की लाट पूछे फतेहाबाद। सबसे ज्यादा कपास जो है वो कहाँ पर होती है, तो हरियाणा में सबसे ज्यादा कपास अगर आपसे पूछे तो हरियाणा के सिरसा जिले के अंदर आपकी सबसे ज्यादा कपास होती है। सबसे ज्यादा गेहूं अगर आपसे पूछे तब भी कहाँ पर, सिरसा जिले में होती है। इसके बाद आपसे पूछता है कॉटन सिटी, तो हरियाणा में कॉटन सिटी कौन सा है, तो पलवल जो है वो आपका कॉटन सिटी के नाम से हरियाणा में जाना जाता है। और कपास अनुसंधान केंद्र, तो हरियाणा में कपास अनुसंधान केंद्र आपसे पूछे कहाँ पर रहेगा, सिरसा जिले के अंदर कपास अनुसंधान केंद्र जो है वो रहेगा। तो तीनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। कपास सबसे ज्यादा पूछी जाती है सिरसा के अंदर, कॉटन सिटी पूछे पलवल, और कपास अनुसंधान केंद्र कहां पर, सिरसा के अंदर हो जाएगा। अब यहां पर एक क्वेश्चन और बनता है बात आई है कपास की, तो कपास के लिए कौन सी मिट्टी आवश्यक होती है? काली मिट्टी की आवश्यकता होती है कपास के लिए, कौन सी? काली मिट्टी। और आपको ये ध्यान रखना है, क्वेश्चन एक बार भी आया था जिसके अंदर ये दिया गया था कि हरियाणा में कौन सी मिट्टी नहीं पाई जाती, तो काली मिट्टी जो वो हरियाणा में ना के बराबर पाई जाती है, तो तब काली मिट्टी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट, सूर्य कवि पंडित लक्ष्मीचंद। तो सूर्य कवि पंडित लक्ष्मीचंद जिनका जन्म जो है वो कब होता है? 1903 में इनका जन्म होता है और 1948 के अंदर इनकी मृत्यु होती है। अभी हाल ही में इनके ऊपर एक मूवी आ रही है, आप सभी जानते हैं, अभी नवंबर के अंदर रिलीज होगी, जो किसके द्वारा डायरेक्टर है, जो पंडित लक्ष्मीचंद जो है इनके ऊपर मूवी आ रही है और इसके डायरेक्टर कौन है? यशपाल शर्मा, जो कहाँ से संबंध है यशपाल शर्मा का? हिसार से संबंध रहेगा। तो इन्हीं के द्वारा मूवी बनाई गई सूर्य कवि पंडित लक्ष्मीचंद के ऊपर। ट्रेलर आप देख सकते हैं, काफी अच्छी मूवी रहने वाली है। तो 1903 में जन्म हुआ, 1948 के अंदर इनकी मृत्यु हुई। जन्म अगर आपसे पूछे कहाँ पर हुआ, जांटी कला सोनीपत के अंदर इनका जन्म हुआ था, जांटी कला सोनीपत के अंदर। इसके बाद इनके गुरु पूछे जाते हैं, गुरु इनके कौन है? तो मान सिंह जो इनके गुरु हो जाएंगे। इसके बाद ये तो बात हुई इनके बारे में कि इनका संबंध कहाँ से है, सोनीपत से। लेकिन इनके नाम की एक यूनिवर्सिटी है, कौन कौन सी, जिसका नाम है Pandit Lakhmi Chand state university of performing and visual arts. ये पूरा नाम है इसका, तो ये ध्यान रखना है, ये फुल फॉर्म भी आपसे पूछी जा सकती है। Pandit Lakhmi Chand state universities of perform state university of performing and visual art, ये यूनिवर्सिटी पूछे कहाँ पर है, ये रोहतक के अंदर यूनिवर्सिटी हो जाएगी, जिसकी स्थापना कब हुई थी, कब बनाया गया था, 2014 में इस यूनिवर्सिटी का बनाया गया था। नेक्स्ट, सर्वाधिक भैंस पूछे और सर्वाधिक मुर्रा भैंस। देखो मुर्रा भैंस जिसको काला सोना के नाम से जाना जाता है, अभी पीछे से आपकी एक गणना हुई थी, कौन सी, बीसवीं पशु गणना जो हुई थी, बीसवीं पशु गणना, और इस गणना के अकॉर्डिंग आपसे ये पूछा जाएगा कि सबसे ज्यादा हरियाणा में भैंस कहाँ पर है, तो सबसे ज्यादा भैंस जो है वो कहाँ पर, हिसार के अंदर हो जाएगी। लेकिन आपसे अगर ये पूछे थोड़ा सा घुमा के क्वेश्चन कि हरियाणा में सबसे ज्यादा मुर्रा भैंस कहाँ पर है, तब आंसर जो आएगा तब थोड़ा आंसर चेंज होगा और राइट आंसर जो बन जाएगा हरियाणा के जींद, हार्ट ऑफ हरियाणा जो है जींद, इसके अंदर जो है वो आपकी सबसे ज्यादा मुर्रा भैंस रहेगी। लेकिन भैंस पूछे तो हिसार आंसर रहेगा। बीसवीं पशु गणना के अकॉर्डिंग अगर आपसे ये पूछे कि सबसे ज्यादा पशुधन जो है वो कहाँ पर है, सबसे ज्यादा पशुधन का मतलब सबसे ज्यादा पशु कहाँ पर है, तो वो आ जाएगा हिसार इसका। और अगर आपसे ये पूछे कि सबसे कम जो है पशुधन कहाँ पर है, तब आ जाएगा पंचकुला। ठीक है, तो ये भी ध्यान रख लेना साथ साथ में। नेक्स्ट, हरियाणा का ताजमहल पूछे और दिल्ली सल्तनत का ताजमहल पूछे, दोनों क्वेश्चन अलग अलग है और दोनों ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हरियाणा का ताजमहल पूछा जाता है। हरियाणा का ताजमहल जिसको बनाया गया कब, 1650 ईस्वी में, और किसके द्वारा बनाया गया, जो शाहजहां का बेटा था जिसका नाम था दारा शिकोह, और दारा शिकोह ने इसको बनाया था। आप देख सकते हैं इसको बोला जाता है हरियाणा का ताजमहल, यानी कि ताजमहल की हूबहू कॉपी कौन सी रहेगा, जो कि हरियाणा का ताजमहल है, ये हरियाणा के कुरुक्षेत्र के थानेसर में रहेगा। और क्योंकि दारा शिकोह जो है वो किसका बेटा था, ये शाहजहां का बेटा था। जैसे शाहजहां ने बनाया था ताजमहल, उसी तरह से दारा शिकोह ने, शाहजहां ने तो अपनी पत्नी के नाम पर, लेकिन दारा शिकोह ने अपने गुरु के लिए ये जो बनाया था कौन सा? शेख चिल्ली का मकबरा। तो हरियाणा का ताजमहल अगर पूछे किसको बोलते हैं, शेख चिल्ली का मकबरा जो है इसको बोला जाता है। और शेख चिल्ली का मकबरा जिसको राष्ट्रीय धरोहर, राष्ट्रीय इमारत कब बनाया गया, इसको उन्नीस सौ अट्ठावन के अंदर इसको राष्ट्रीय इमारत जो है वो घोषित कर दिया गया था। नेक्स्ट, दिल्ली सल्तनत का ताजमहल। तो दिल्ली सल्तनत का ताजमहल अगर आपसे पूछे तो वो कौन सा हो जाएगा? गुजरी महल। और गुजरी महल आप सभी जानते हैं किसके द्वारा बनाया गया था, फिरोज शाह तुगलक के द्वारा अपनी पत्नी गुजरी के लिए इसको बनाया गया था। और इस गुजरी महल के अंदर आपसे ये पूछेगा इसमें कितने अभिलेख अंकित है, तो इसमें आठ अभिलेख जो है वो लिखे गए हैं इसके अंदर, गुजरी महल के अंदर। तो हरियाणा का ताजमहल हो जाएगा शेख चिल्ली का मकबरा, और दिल्ली सल्तनत का ताजमहल पूछे गुजरी महल रहेगा। नेक्स्ट आपसे पूछा जाएगा लाल मस्जिद। हरियाणा में दो लाल मस्जिद पाई जाती है, एक तो आपकी कहां पर है रेवाड़ी के अंदर, और दूसरी जो है वो कहां पर रहेगी रोहतक के अंदर। अब इनमें क्या डिफरेंस है, क्वेश्चन अगर पूछा जाएगा कि रेवाड़ी की लाल मस्जिद वो किसके द्वारा, किसके टाइम में बनाई गई, तो अकबर के टाइम में, अकबर के शासनकाल के दौरान जो है वो रेवाड़ी की लाल मस्जिद जो है वो बनाई गई थी। किसके टाइम पर? अकबर के शासनकाल के दौरान इसको बनाया गया था। लेकिन अगर आपसे ये पूछे रोहतक की जो है वो किसके द्वारा, तो हाजी अली के द्वारा बनाई गई। हाजी अली के द्वारा किसको बनाया गया? जो रोहतक की लाल मस्जिद है। तो दोनों में डिफरेंस आप सभी को पता लग गया, तो बस ये ध्यान रखना रेवाड़ी की अकबर के शासनकाल में। और इसको याद कैसे रखोगे, थोड़ा सा याद रखने के लिए देखो रेवाड़ी में आपका रेलवे म्यूजियम है, उसी रेलवे म्यूजियम है जहां पर आपकी फेरी क्वीन ट्रेन है ना, एक फेरी क्वीन सबसे पुराना भाप से चलने वाला इंजन अभी तक कार्यरत है। ये फेरी क्वीन इंजन ये कहाँ पर है? ये रेवाड़ी के उसी म्यूजियम के अंदर रहेगा। और यहाँ पर एक इंजन और है जिसका नाम अकबर है, ठीक है। तो इसीलिए याद रख लेना रेवाड़ी में आपका ये भी रहेगा। और अकबर के शासनकाल के दौरान रेवाड़ी की लाल मस्जिद बनी थी, रोहतक वाली बनाई गई थी हाजी अली के द्वारा। नेक्स्ट है कि पंजाब के मुख्यमंत्री जो कि गोपीचंद भार्गव है, इनका संबंध कहाँ से है, और पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री लियाकत अली खान जो है इनका संबंध कहाँ से है। सबसे पहले जो गोपीचंद भार्गव जो कि पंजाब के मुख्यमंत्री थे, और इनके बारे में अगर पूछा जाए कि ये पूर्व मुख्यमंत्री पंजाब और इनका संबंध कहाँ से रहेगा, तो हरियाणा के सिरसा जिले से संबंध रहेगा। किसका? जो मुख्यमंत्री गोपीचंद भार्गव है, हरियाणा के सिरसा जिले से संबंध रहेगा। वहीं पर अगर आपसे ये पूछे कि पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री कौन, लियाकत अली खान, इनका संबंध कहाँ से है, तो इनका संबंध हरियाणा के करनाल सीएम सिटी से संबंध रहेगा। किसका? पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री प्रथम प्रधानमंत्री लियाकत अली खान का, ठीक है। नेक्स्ट चौधरी छोटू राम। चौधरी छोटू राम से सबसे ज्यादा कंफ्यूजन यहाँ पर रहती है क्योंकि इनसे जुड़े हुए काफी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे। सबसे पहले सर छोटू राम, इनका आ, सर छोटू राम के बारे में जन्म आप सभी जानते हैं कहाँ पर हुआ। इनका गढ़ी सांपला के अंदर इनका जन्म हुआ था सर छोटू राम का, और इनका गढ़ी सांपला जो कि कहाँ पर है, रोहतक के अंदर। और अभी गढ़ी सांपला का नाम बदलकर इन्हीं के नाम पर कर दिया गया, छोटू राम नगर किया गया। और उसके साथ ही देखो इनका जन्म तो हो गया, ठीक है, रोहतक के अंदर, मृत्यु इनकी हुई थी उन्नीस सौ पैंतालीस में लाहौर में। लेकिन उन्नीस सौ जो जन्म हुआ इनका रोहतक में, लेकिन इनके नाम की एक यूनिवर्सिटी बनाई गई है D crust, D C R U S T, यानी कि Deenbandhu Chaudhary Chhotu Ram university of science and technology. ये यूनिवर्सिटी आपकी कहाँ पर है? ये मुरथल के अंदर है, मुरथल यानी सोनीपत के अंदर है।
है ना, सोनीपत में। अभी हमने पढ़ा था किसके बारे में, पंडित लक्ष्मी चंद के बारे में, जिनका संबंध है सोनीपत से, लेकिन उनके नाम की यूनिवर्सिटी जो है वो कहाँ पर है, रोहतक में। लेकिन यहाँ पर थोड़ा अलग हुआ, चौधरी छोटू राम से इनका जन्म होता है रोहतक में और इनके नाम की यूनिवर्सिटी जो है कहाँ पर है, मुरथल सोनीपत में। हरियाणा का पहला सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज था वो यही बनाया गया था, ठीक है, तो ये मुरथल सोनीपत में। अब बारी आती है, एक पावर प्लांट भी है इनके नाम का, जिसको कब बनाया गया था, चौदह अप्रैल दो हज़ार आठ को। तो हरियाणा का सबसे छोटा पावर प्लांट जो है तापीय विद्युत परियोजना, यानी कि जो आ, कह सकते हैं तापीय विद्युत परियोजना सबसे छोटी, तो ये पावर प्लांट जो है ये कहाँ पर है, ये यमुना नगर के अंदर है, ठीक है, यमुना नगर में। तो संबंध रोहतक से, यूनिवर्सिटी सोनीपत मुरथल से, लेकिन पावर प्लांट दो हज़ार आठ में बनाया गया, हरियाणा का सबसे छोटा यमुना नगर के अंदर हो जाएगा। नेक्स्ट, वीर भूमि और शहीदों की भूमि, ये आपसे पूछेगा वीर सिटी या शहीदों का शहर आपसे पूछ सकता है। तो वीर भूमि जो किसको बोला जाता है, ये रेवाड़ी को बोला जाता है। क्या, वीर भूमि किसको बोलते हैं, रेवाड़ी को बोलते हैं। वहीं पर आपसे ये पूछे कि शहीदों की भूमि किसको बोला जाता है, तो वो किसको, झज्जर को बोला जाएगा शहीदों की भूमि, ठीक है। तो इन दोनों में कंफ्यूजन नहीं होना। इसके अलावा यहाँ पर एक क्वेश्चन और यहाँ पे बनेगा कि वीर भूमि तो ठीक है, रेवाड़ी को बोल दिया, शहीदों की भूमि या शहीदों का शहर भी आपको दिया हो सकता है, ये आपका हो जाएगा कौन सा, झज्जर। लेकिन शहीदों का गांव भी पूछा जा सकता है, तो शहीदों का गांव जो है वो किसको बोलते हैं, तो शहीदों का गांव हो जाएगा ती गांव। और ये ती गांव कहां पर पड़ता है, ये फरीदाबाद के अंदर है, ती गांव फरीदाबाद के अंदर। इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है शहीदों का गांव, ठीक है। तो तीनों क्वेश्चन आपको ध्यान रखने हैं। ती गांव कौन सा है, ये ती गांव वही है जहां पे हरियाणा की सबसे बड़ी आईटीआई, सबसे बड़ी आईटीआई पूछेगा हरियाणा के ती गांव के अंदर, और शहीदों का गांव भी इसको बोलते हैं। शहीदों का शहर हो जाएगा झज्जर, देखो शहर झज्जर नाम मिलता जुलता है, वीरभूमि आपकी कौन सी, रेवाड़ी हो जाएगी। नेक्स्ट, चांदराम और चंदगीराम, इनमें सबसे ज्यादा कंफ्यूजन रहती है कि कौन चांदराम जो उनका संबंध किस खेल से है और मास्टर चंदगीराम का। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं चांदराम, जिनका संबंध हरियाणा के किस जिले से है, जींद जिले से है, और ये किससे संबंधित हो जाएंगे, एक एथलीट है, पैदल चाल से इनका संबंध जो है वो रहेगा, ठीक है। ये हो गए चांदराम, संबंध इनका जींद से। इसके बाद बारी आती है मास्टर चंदगी राम, जिनका संबंध किससे हो जाएगा, तो आप फोटो देखकर बता सकते हो इनका संबंध किससे है, कुश्ती से इनका संबंध जो है वो रहेगा। और संबंध इनका पूछे तो कहाँ से, हरियाणा के सिसाई जो गांव है ये कहाँ पर है, हिसार के अंदर। तो यहाँ से संबंध रहेगा किसका, मास्टर चंदगी राम का। तो दोनों में कंफ्यूज नहीं हो गया आगे से, चांदराम का संबंध हो जाएगा जींद से और पैदल चाल से ये संबंधित हो जाएंगे। आप देख सकते हैं मास्टर चंदगी राम जिनका संबंध किससे है, आप फोटो में देख सकते हैं, जो महाभारत केसरी, ये किससे संबंधित है, कुश्ती से इनका संबंध हो जाएगा। नेक्स्ट है कि हरियाणा का लघु हरिद्वार किसको बोला जाता है और हरियाणा का गया किसको बोला जाता है। तो हरियाणा का लघु हरिद्वार किसको बोला जाएगा, पांडु पिंडारा जो उसको बोला जाता है, पांडु पिंडारा। और ये कहाँ पर है, ये जींद के अंदर है। इसको आपका बोला जाता है हरियाणा का लघु हरिद्वार, जहां पर पितृदान जो है पिंडदान किया जाता है आपका कौन सा, पांडु पिंडारा जींद के अंदर है। इसके बाद यहाँ पर पूछा जाता है हरियाणा का गया किसको बोलते हैं, हरियाणा का गया पेहवा को बोला जाता है। और पेहवा कहाँ पर रहेगा, कुरुक्षेत्र के अंदर। तो ये ध्यान रखना है। पेहवा से विधायक कौन है वर्तमान में, तो हरियाणा के जो वर्तमान में खेल मंत्री है कौन है, संदीप सिंह, वो पेहवा से विधायक जो है वो हो जाएंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट है पंडित भगवत दयाल शर्मा, इनसे जुड़ा हुआ भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। जैसे हमने अभी पढ़ा था कि पंडित भगवत दयाल शर्मा जो कि आपके हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री बने थे, इसके साथ ही हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री थे। और अगर आपसे ये पूछे कि ये तो पहले मुख्यमंत्री थे जो कि मनोनीत थे, क्योंकि इनके लिए इलेक्शन नहीं हुआ था उस टाइम पे, इनको सिर्फ चुना गया था। अगर आपसे यहाँ पर ये पूछ लेना कि पहले आपके इलेक्टेड मुख्यमंत्री कौन थे, चयनित मुख्यमंत्री कौन थे, तो वो कौन हो जाएंगे यहाँ पे, तो उस समय आपका राइट आंसर जो है वो कौन सा, भगवत दयाल शर्मा ना आके राव वीरेंद्र सिंह जो है वो आ जाएगा। उस समय राव वीरेंद्र सिंह आएगा, ठीक है, जिनकी पार्टी हरियाणा विशाल पार्टी थी। तो इनका संबंध अगर आपसे पूछे जन्म संबंध इनका कहाँ से रहेगा, तो इनका संबंध रहेगा बेरी झज्जर से। बेरी झज्जर से संबंध रहेगा किसका, पंडित भगवत दयाल शर्मा, जिनका जन्म 1918 में हुआ, मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ तिरानवे के अंदर, और हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री के तौर पर ये जाने जाते हैं। इसके बाद अगर आपसे पूछे इनके नाम की यूनिवर्सिटी जो है वो कहाँ पर है, तो इनके नाम की यूनिवर्सिटी पंडित भगवत दयाल शर्मा जो मेडिकल यूनिवर्सिटी है ये कहाँ पर है, ये रोहतक में, जिसकी स्थापना हुई थी 2008 के अंदर। नेक्स्ट नेक्स्ट है कि किशन लाल भट्ट और दीपचंद बहमन। तो हरियाणा में जो अगर पूछे कि हरियाणा में सांग की शुरुआत जो है, यानी सबसे पहले सांग की शुरुआत की गई थी किसके द्वारा, मेरठ, मेरठ के थे कौन, किशन लाल भट्ट, और इन्होंने 1730 के अंदर सांग की शुरुआत की थी। आप सभी जानते हैं हरियाणा जो कि पहले किसका हिस्सा था, एक उत्तर प्रदेश का हिस्सा था पहले, जिसको उत्तर पश्चिमी प्रांत के नाम से जाना जाता है। और हरियाणा को कब मिलाया गया था पंजाब के अंदर, अठारह सौ अट्ठावन के चार्टर एक्ट के तहत अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद हरियाणा को पंजाब में मिलाया गया था। तो इसका मतलब उस समय मेरठ के अंदर शुरुआत की थी, तो आप ये भी कह सकते हो कि हरियाणा के अंदर भी शुरुआत करने वाले कौन थे, प्रथम वो थे किशन लाल भट्ट। मेरठ के संबंधित 1730 के अंदर शुरुआत की जाती है सांग की। सांग जो कि लकड़ी के तख्त पर किया जाता है, और इससे पहले किसकी पूजा की जाती है, माता भवानी की पूजा की जाती है। दीपचंद बहमन के बारे में पूछे, अगर आपसे ये कहे कि हरियाणा के प्रथम सांगी जो है वो कौन हो जाएंगे, तो हरियाणा के प्रथम सांगी अगर आपसे पूछे तो वो कौन, दीपचंद बहमन हो जाएंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट आपसे पूछेगा उत्तर भारत का नंदनवन किसको बोला जाता है, तो उत्तर भारत का नंदनवन अगर आपसे पूछे तो वो किसको बोलते हैं, यादवेंद्र गार्डन को बोला जाता है, यादवेंद्र गार्डन, और जिसको क्या बोला जाता है, और मुगल गार्डन के नाम से भी इसको जानते हैं। किसके द्वारा बनाया गया था, नवाब फिदाई खान के द्वारा इसको बनाया गया था। किस टाइम में बनाया गया था, औरंगजेब के टाइम में इसको बनाया गया था, औरंगजेब के टाइम में, ठीक है। ये बोला जाता है उत्तर भारत का नंदनवन। वहीं पे अगर आपसे ये पूछे कि उत्तर भारत का खजुराहो का मंदिर किसको बोला जाता है, तो वो किसको बोला जाएगा, वो बोला जाएगा भीमा देवी मंदिर को। और ये भीमा देवी मंदिर जो है, भीमा देवी मंदिर ये कहाँ पर है, ये भी इसी के पास में पड़ता है, यादवेंद्र गार्डन के पास, यानी कि ये कहाँ पर है, पंचकुला के पिंजौर में है ना आपका, पिंजौर में। तो ये भी आपका कहाँ पर रहेगा, पिंजौर के अंदर है, पिंजौर पंचकुला में, जिसे उत्तर भारत का खजुराहो मंदिर बोला जाता है, और ये भीमा देवी मंदिर है। तो ये दोनों क्वेश्चन हो गए क्लियर। अब तीसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर ये बनता है, ये तो भीमा देवी मंदिर है, अगर आपसे ये पूछे भीमेश्वरी देवी मंदिर कहाँ पर है, भीमेश्वरी देवी मंदिर ये कहाँ पर है, और भीमेश्वरी देवी का मेला कहाँ पर लगता है, तो वो लगता है बेरी झज्जर के अंदर, ठीक है। तो ये वो क्वेश्चन है जो कंफ्यूजिंग होते हैं, सबसे ज्यादा कंफ्यूजन इन्हीं तरह के क्वेश्चन के अंदर रहती है। नेक्स्ट हरियाणा की पीतल नगरी किसको बोलते हैं और पीतल शहर किसको बोलते हैं? वैसे तो दोनों एक ही बात है, ठीक है, लेकिन एग्जाम में जब आएगा पीतल नगरी पूछा जाएगा तो आपको रेवाड़ी कर कर आना है, और अगर रेवाड़ी ऑप्शन में ना हो तब आपको क्या करना है, जगाधरी करना है। एग्जाम में आया था, अभी भी पूछा गया था, लेकिन तब रेवाड़ी ऑप्शन में नहीं था, तब इसको जगाधरी राइट आंसर किया गया था। लेकिन वैसे पीतल नगरी किसको बोला जाता है, ब्रास सिटी बोलते हैं रेवाड़ी को। हरियाणा की सीमा कितने राज्यों से लगती है? तो हरियाणा की सीमा जो कि कितने राज्यों से लगती है, हरियाणा की सीमा पांच राज्यों से लगती है और दो केंद्र शासित प्रदेश से लगती है। अगर आपसे ये पूछे कि भारत की सीमा आ, कितने राज्यों से लगती है तब तो पांच आंसर आएगा। ध्यान रखना HSSC ने भी पांच माना था, जिन पांचों में आप सभी जानते हैं सबसे ज्यादा सीमा राजस्थान के साथ लगती है, कितनी, बारह सौ बासठ किलोमीटर। और सबसे कम अगर पूछे तो किसके साथ, उत्तराखंड के साथ लगती है, उत्तराखंड के देहरादून के साथ कितनी, मात्र ग्यारह किलोमीटर, ठीक है। दो केंद्र शासित प्रदेश आप सभी जानते हैं, एक तो दिल्ली हो जाएगा और एक हरियाणा पंजाब की संयुक्त राजधानी चंडीगढ़, इन दोनों के साथ हरियाणा की सीमा लगती है। हरियाणा का गठन आप सभी जानते हैं कि संविधान संशोधन से, अठारहवें संविधान संशोधन से हरियाणा सत्रहवां राज्य बनकर अस्तित्व में आया था। नेक्स्ट, चौधरी देवीलाल। चौधरी देवीलाल जो है किसानों के मसीहा ताऊ के नाम से जाने जाते हैं, जननायक के नाम से जाने जाते हैं। इनका संबंध पूछे अगर आपसे तो इनका संबंध कहाँ से हो जाएगा, हरियाणा के सिरसा जिले से हो जाएगा। और सिरसा के भी पूछे तो तेजाखेड़ा गांव से, हरियाणा के तेजाखेड़ा गांव से संबंध है चौधरी देवीलाल का। इसके बाद पूछा जाता है चौधरी देवीलाल स्टेडियम। HSSC वाले सभी बच्चे स्टेडियम के बारे में जानते हैं, जहां पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होती है, फिजिकल करवाया जाता है पंचकुला के अंदर, यानी कि चौधरी देवीलाल स्टेडियम। वैसे तो स्टेडियम आपको गांव में भी मिल जाएंगे जिनके नाम चौधरी देवीलाल स्टेडियम के नाम पर रखा जाता है, लेकिन जो मेन इंपॉर्टेंट है वो आपका कौन सा रहेगा, पंचकुला के अंदर है, जो कि चौधरी देवीलाल स्टेडियम जो है वो कहाँ पे, पंचकुला के अंदर। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट चौधरी देवीलाल हर्बल पार्क, ये कहाँ पर है, ये चूहपुर के अंदर है, जो एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। और चूहपुर कहाँ पर है, यमुनानगर के अंदर। और इसके साथ ही अगर ये पूछे हरियाणा का ये हर्बल पार्क हो गया, अगर आपसे ये पूछे कि राज्य का प्रथम, राज्य का प्रथम हर्बल पार्क और ये पूछे राज्य का सबसे बड़ा हर्बल पार्क, तो सबसे बड़ा भी कौन सा हो जाएगा, सबसे प्रथम भी वो है चौधरी देवीलाल हर्बल पार्क, जिसकी स्थापना पूछे कब हुई, 6 नवंबर 2001 को स्थापना की जाती है चौधरी देवीलाल हर्बल पार्क की, ठीक है। आगे नेक्स्ट, बाकी इनके नाम की यूनिवर्सिटी अगर पूछे ना, यूनिवर्सिटी CDLU यूनिवर्सिटी कहाँ पर है, वो भी सिरसा जिले के अंदर हो जाएगी। नेक्स्ट, स्थापना कब हुई थी कमेंट करके बता देना। नेक्स्ट है कि वन नगरी किसको बोलते हैं और हरियाणा में सबसे ज्यादा वन कहाँ पर है, तो हरियाणा में वन नगरी किसको बोलते हैं, वन नगरी, इसके साथ ही संतों की नगरी बोला जाता है, संतों की नगरी, सरस्वती नगरी किसको बोलते हैं, हरियाणा का सिरसा जिला हो जाएगा, हरियाणा का सिरसा जिला जिसको वन नगरी के नाम से जाना जाता है। लेकिन वहीं पर आपसे ये पूछे कि हरियाणा में सबसे ज्यादा वन जो है वो कहाँ पर पाए जाते हैं, पंचकुला जिले के अंदर हरियाणा में सबसे ज्यादा वन है, चाहे वो प्रतिशत की बात की जाए चाहे वो एरिया की बात की जाए, दोनों में पंचकुला टॉप पर आता है। नेक्स्ट, खेड़ा नृत्य और खोड़िया नृत्य, इनमें भी कंफ्यूजन रहती है। देखो खेड़ा नृत्य आपका कौन सा रहेगा? खेड़ा नृत्य वो है जो दुख के समय किया जाता है, दुख के समय किया जाता है, यानी कि जब कोई बुजुर्ग व्यक्ति की घरों के अंदर मृत्यु हो जाती है तब महिलाओं के द्वारा एक नृत्य किया जाता है, उसको आपका बोला जाता है खेड़ा नृत्य। लेकिन वहीं पे खोड़िया नृत्य अगर आपसे पूछे, खोड़िया आपका कौन सा, ये विवाह के बाद, यानी विवाह जब होता है उस समय जब बारात चली जाती है तो पीछे, क्योंकि बारात में आजकल तो ट्रेंड चल गया कि महिलाएं भी साथ जाती है, लेकिन पुराने टाइम में क्या था, महिलाएं साथ नहीं जाती थी, सिर्फ पुरुष जाते थे। उस समय पुरुषों के जाने के बाद पीछे महिलाओं के द्वारा कह सकते हैं दूल्हा दुल्हन का एक किरदार निभाया जाता था और एक नृत्य किया जाता था, उस नृत्य को नाम दिया गया था खोड़िया नृत्य। तो खोड़िया किया जाता था विवाह के समय और खेड़ा दुख के समय बुजुर्ग व्यक्ति की मृत्यु पर। तो ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट है कि कालाम्ब। कालाम्ब से जुड़े हुए भी दो आपके डाउट बनते हैं। पहली बात, कालाम्ब आपका कहाँ पर है? अंबाला के अंदर है, और कालाम्ब अंबाला के अंदर और एक दूसरा कहाँ पे? पानीपत के अंदर। ठीक है, कालाम्ब कहाँ पे? पानीपत में और अंबाला के अंदर। इससे क्वेश्चन क्या बनता है? सबसे पहले बात, कालाम्ब आपका अंबाला में है और यहाँ से जो क्वेश्चन बनता है कि हरियाणा के अंदर कौन सी मारकंडा नदी जो है, मारकंडा नदी ये हरियाणा में कहाँ से प्रवेश करती है? तो आप सभी जानते हैं अंबाला से प्रवेश करती है। एग्जाम में क्वेश्चन आया था, कई बार आ चुका है कि कहाँ से प्रवेश करती है, अंबाला से। और अंबाला में ही कहाँ से, तो अंबाला के काला अंब नामक जगह से प्रवेश करती है मारकंडा नदी। लेकिन वहीं पे एक क्वेश्चन और बनता है पानीपत के अंदर, काला अंब एक जो आपका पार्क बनाया गया है वो कहाँ पर है? पानीपत के अंदर। क्यों? क्योंकि आप सभी जानते हैं पानीपत की तीसरी लड़ाई हुई थी चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ, किसके बीच में? मराठे और अहमद शाह अब्दाली के बीच में। और इस समय जो सबसे ज्यादा यहाँ पर खून बहा था उस वजह से यह बताया जाता है कि एक आम का पेड़ था और उस वजह से वो काला हो गया था, इसीलिए उस जगह का नाम रख दिया गया काला अम्ब। ठीक है, तो काला अम्ब वैसे आपका अंबाला के अंदर है जहां से हरियाणा में मारकंडा नदी प्रवेश करती है, लेकिन जो तीसरा पानीपत का युद्ध था उससे जुड़ा हुआ है कौन सा? काला अम्ब पानीपत का। नेक्स्ट, Education सिटी और एजुकेशन हब, इससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन भी आपको डाउट में डाल सकता है। जैसे एजुकेशन सिटी, एक चीज आप सभी जानते हैं हरियाणा के अंदर राजीव गांधी एजुकेशन सिटी जो है, राजीव गांधी एजुकेशन सिटी, तो ये कहां पर है? राजीव गांधी एजुकेशन सिटी हरियाणा के सोनीपत जिले के अंदर जो है वो रहेगी। सोनीपत जिले को हम एटलस सिटी भी बोलते हैं, और क्योंकि इसके अंदर आपका राजीव गांधी एजुकेशन सिटी है इसीलिए सोनीपत को क्या बोलते हैं? एजुकेशन सिटी बोला जाता है। ठीक है, अब ये भी ध्यान रख लेना, यहाँ पर सिटी में स है और सोनीपत में भी स है, लेकिन वहीं पे एजुकेशन हब अगर आपसे पूछे तो कौन सा? रोहतक हो जाएगा। यहाँ पर हब में भी है, है और रोहतक में भी है, तो इस तरह से भी याद रख लेना, वरना राजीव गांधी एजुकेशन सिटी जो है वो कहाँ पर है? सोनीपत में, और हब अगर आपसे पूछे तो रोहतक में हो जाएगा। गुरु द्रोणाचार्य नगरी, द्रोणाचार्य के नाम पे आप सभी जानते हैं हरियाणा का गुरुग्राम जिला जो है, गुरुग्राम जिला वो द्रोण नगरी के नाम से, गुरु द्रोणाचार्य के नाम पे जिनका नाम रखा गया। पहले इसका नाम गुड़गांव था, लेकिन 2016 के अंदर इसका नाम गुरुग्राम कर दिया गया। लेकिन वहीं पे आपसे ये पूछ ले कि द्रोणाचार्य स्टेडियम जो है वो कहाँ पर है, तो ये कुरुक्षेत्र के अंदर है। ठीक है, कुरुक्षेत्र में हो जाएगा कौन सा? द्रोणाचार्य स्टेडियम, और द्रोण नगरी अगर आपसे पूछे तो गुरुग्राम हो जाएगी।
नेक्स्ट सबसे कंफ्यूजिंग वाला क्वेश्चन नाहर सिंह स्टेडियम। तो नाहर सिंह स्टेडियम के बारे में अगर आपसे पूछे कि नाहर सिंह स्टेडियम ये कहाँ पर है, नाहर सिंह जिनका आप सभी जानते हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से कहाँ से नेतृत्व किया था, वल्लभगढ़ से इन्होंने नेतृत्व किया था, वल्लभगढ़ से। और नाहर सिंह स्टेडियम जो कि आपका कहाँ पर है, ये आपका फरीदाबाद के अंदर हो जाएगा नाहर सिंह स्टेडियम। इसका पुराना नाम क्या था, मयूर स्टेडियम इसका पुराना नाम था। स्थापना अगर आपसे पूछे उन्नीस सौ इक्यासी में इसकी स्थापना जो है वो होती है नाहर सिंह स्टेडियम की, ठीक है। ये हुआ फरीदाबाद में। उसके बाद नाहर सिंह का महल, तो नाहर सिंह का महल जो है ये भी कहाँ पर है, ये वल्लभगढ़ फरीदाबाद के अंदर हो जाएगा। और ये महल की आप फोटो देख सकते हो आपके सामने। तो जो नाहर सिंह का महल है ये वल्लभगढ़ के अंदर है फरीदाबाद में। और यहीं पर आपका एक मेला लगता है, कौन सा, कार्तिक सांस्कृतिक महोत्सव। कार्तिक सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया जाता है, एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन। कार्तिक सांस्कृतिक महोत्सव या समारोह जो है ये कहाँ पर, इसका आयोजन इसी नाहर सिंह के महल में किया जाता है जो कि वल्लभगढ़ फरीदाबाद में है। और आपसे ये पूछे नाहर सिंह वन्य जीव अभ्यारण्य जो कि कहाँ पर है, हरियाणा के रेवाड़ी जिले के अंदर एक वन्य जीव अभ्यारण्य हो जाएगा, जो कि हरियाणा का राज्य पशु कौन सा है, ब्लैक बक है, काला हिरण, कृष्ण मृग के नाम से जिसको जानते हैं, उसी से संबंधित रहेगा नाहर वन्य जीव अभ्यारण्य रेवाड़ी के अंदर। नेक्स्ट है कि चौधरी बंसीलाल, चौधरी बंसीलाल जिनको हरियाणा के लौह पुरुष के नाम से जानते हैं और आधुनिक हरियाणा के निर्माता बोला जाता है। उन्नीस सौ सत्तर में इनके टाइम में बिजली पहुंची थी। इसके साथ इनका चुनाव चिन्ह था लड़का और लड़की, क्योंकि इनकी पार्टी का नाम था हरियाणा विकास पार्टी। विशाल पार्टी तो थी राव वीरेंद्र सिंह की, लेकिन इनकी कौन सी थी, हरियाणा विकास पार्टी। इसके बाद बंसीलाल का संबंध भिवानी के गोलागढ़ से इनका संबंध रहेगा, भिवानी के गोलागढ़ से। हरियाणा के चार बार सीएम बन चुके हैं। बुक में आपको तीन बार मिलेगा, लेकिन ऑफिशियल वेबसाइट जब आप विजिट करोगे वहां पर आपको चार बार हरियाणा के सीएम चौधरी बंसीलाल जो है वो बने थे, ये आपको वहां पर दिखाई देगा। लेकिन आपसे ये पूछे चौधरी बंसीलाल क्रिकेट स्टेडियम कहाँ पर है, ये रोहतक के लाहली के अंदर हो जाएगा। रोहतक के लाहली में चौधरी बंसीलाल स्टेडियम जो है वो हो जाएगा। इनके नाम की एक यूनिवर्सिटी भी है, चौधरी बंसीलाल यूनिवर्सिटी सी बी एल यू, जिसकी स्थापना दो हज़ार चौदह में होती है। स्थापना कहाँ पर है, ये भिवानी के अंदर होगी, ठीक है। तो इनमें भी आपको कंफ्यूजन नहीं रखनी, ये हो जाएंगे चौधरी बंसीलाल। नेक्स्ट है राजीव गांधी स्टेडियम जो है वो कहाँ पर है और राजीव गांधी एजुकेशन सिटी कहाँ पर है। तो राजीव गांधी आपसे पूछे एजुकेशन सिटी, हमने अभी पढ़ा कहाँ पर है, सोनीपत के अंदर है, सोनीपत में। और राजीव गांधी स्टेडियम अगर आपसे पूछे आपको कहाँ पर है, तो ये रोहतक में राजीव गांधी स्टेडियम जो है वो हो जाएगा। इसके बाद हरियाणा की पहली फिल्म, तो हरियाणा की पहली फिल्म आपकी कौन सी आई थी, तो हरियाणा की पहली फिल्म जो आई थी वो आई थी उन्नीस सौ अड़सठ के अंदर। कौन सी, धरती मूवी जो है वो आई थी उन्नीस सौ अड़सठ में, ये थी हरियाणा की पहली मूवी। इसके बाद आपसे पूछता है कि हरियाणा की पहली सफल मूवी जो है वो कौन सी थी, वो सफल मूवी थी कौन सी, बहुरानी मूवी जो आई थी। और ये कब आई थी, उन्नीस सौ तिरासी के अंदर। कौन सी आई थी, बहुरानी मूवी, हरियाणा की पहली सफल फिल्म। इसके बाद पूछा जाता है कि हरियाणा की पहली सफलतम फिल्म कौन सी थी, तो हरियाणा की पहली सफलतम फिल्म कौन सी थी, वो थी चंद्रावल। और ये कब आई थी, इसी के अगले ही साल नाइनटीन एटी फोर।
करंट अफेयर में आपका जो क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि चंद्रावल मूवी में दो जो किरदार निभाने वाले थे, अच्छा ये आई थी ना आपके वर्ल्ड कप के टाइम पे उन्नीस सौ तिरासी वाली जो मूवी आई थी, तिरासी जो आपका उन्नीस सौ तिरासी के अंदर भारत ने वर्ल्ड कप जीता था, किसकी कप्तानी में? हरियाणा के ही कपिल देव की कप्तानी में। कपिल देव के ऊपर एक मूवी बनी है जिसका नाम था तिरासी, ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। तो चंद्रावल में दो किरदार निभाने वाले थे, एक थे रुंडा और खुंडा का किरदार निभाने वाले दो खास दोस्त, दो काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली जिनकी हाल ही में मृत्यु हुई है, जो हरियाणा के करंट अफेयर के पॉइंट से जहां से क्वेश्चन बन सकता है वो काफी इंपॉर्टेंट जो है वो रहेगा। एक दरियाव सिंह मलिक हो जाएंगे और दूसरे आपके कौन से थे जो आपके इस मूवी के अंदर किरदार निभाया था, नसीब सिंह कुंडू। तो जो दरियाव सिंह मलिक और नसीब सिंह कुंडू है जिनका हाल ही में निधन हुआ है, तो वो भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट है कि महेंद्रगढ़ जिला कब बना? वैसे सभी जानते हैं एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को जब हरियाणा बना तब सात जिले थे, उन सात जिलों में से एक महेंद्रगढ़ भी था। लेकिन लेकिन एक चीज आपको ध्यान रखनी है, एग्जाम में जब पूछा जाएगा और ये पूछा भी जा चुका है हरियाणा जिला कब बना, और ऑप्शन में नाइनटीन सिक्सटी सिक्स नहीं था तो करके आना है उन्नीस सौ अड़तालीस। क्यों करके आना है? क्योंकि जैसे ही आप ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करते हो और आपके सामने एक लाइन यहाँ पर दिखाई देगी, in nineteen forty eight the district of Mahendragarh was formed with the part of Narnaul and Mahendragarh district of Patiala principality, ठीक है। तो ये उन्नीस सौ अड़तालीस के अंदर यही क्वेश्चन एग्जाम में आया था और इसका राइट आंसर तब दिया गया था उन्नीस सौ अड़तालीस। ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर जब इसके अबाउट में आप पढ़ोगे तो वहां पर ये डाटा मिलेगा। वैसे तो एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ, लेकिन अगर ये एग्जाम में ना दिया हो तब आप कर दोगे नाइनटीन फोर्टी एट। इसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट आपके सामने दिया गया पंडित श्री राम शर्मा और दूसरे पंडित नेकी राम शर्मा। इनसे जुड़ा हुआ जो क्वेश्चन बन सकता है, सबसे पहले पंडित श्री राम शर्मा, इनको क्या बोलते हैं, इनको हरियाणा का क्या बोलते हैं, यानी grand old man of Haryana, grand old man of Haryana. तो grand old man of Haryana बोला जाता है पंडित श्री राम शर्मा को। और इसके साथ ही इनकी एक पत्रिका भी आपसे पूछी जाती है, जो कौन सी है इनकी पत्रिका, हरियाणा तिलक। तो हरियाणा तिलक पत्रिका किसकी हो जाएगी? हरियाणा तिलक जो था ये किसका था समाचार पत्र, पंडित श्री राम शर्मा का, जिसको उन्नीस सौ तेईस में इन्होंने प्रकाशन किया था, उन्नीस सौ तेईस में। वहीं पे पंडित नेकी राम शर्मा को क्या बोलते हैं, हरियाणा केसरी के नाम से इनको जाना जाता है, हरियाणा केसरी के नाम से कौन, पंडित नेकी राम शर्मा। और इनके द्वारा जो एक समाचार पत्र निकाला गया था वो कौन सा था, संदेश नाम का, जो कि उन्नीस सौ तीस में जिसका प्रकाशन किया गया था। Grand old man of Haryana Pandit Shri Ram Sharma और पंडित नेकी राम शर्मा को क्या बोलते हैं, हरियाणा केसरी के नाम से इनको जाना जाता है। इसके बाद नेक्स्ट जो दिया गया है यहाँ पे क्वेश्चन, ठीक है, शुगर सिटी। देखो शुगर सिटी कौन सी है, ये क्वेश्चन आप सभी के लिए रहेगा, ये क्वेश्चन आप कमेंट करके बता देना क्या इसका जो है वो राइट आंसर रहेगा। और इसके बाद नेक्स्ट जो दिया गया टोहाना और गोहाना। टोहाना और गोहाना में तो बिल्कुल ज्यादा कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। हरियाणा के फतेहाबाद के अंदर कौन सा रहेगा? टोहाना, जो आपको जिसको क्या बोलते हैं टोहाना, जो कि फतेहाबाद के अंदर है। दूसरा गुहाना जो कि कहाँ पर है? सोनीपत के अंदर, ठीक है। तो ये दो आपके टोहाना और गुहाना में भी बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होनी। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उम्मीद करता हूँ सारे अच्छे से समझ आए होंगे। इन क्वेश्चन के अंदर सबसे ज्यादा कंफ्यूजन जो है वो रहती है कि इनका जो है वो राइट आंसर क्या रहेगा, ठीक है। तो क्लास कैसी लगी इसके बारे में अपना रिस्पॉन्स जरूर देना। इसके साथ ही एक लास्ट में जाते जाते एक क्वेश्चन और बता देता हूँ। मारुति के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है, मारुति की स्थापना कब हुई? एग्जाम में जब आंसर दिया गया था 1970, 1980, 1960, 1990, आंसर हर बार दिया गया था 1970। तो ध्यान रखना आपको बुक्स के अंदर 1981 या 83 मिलेगा आपको, लेकिन HSSC ने अब तक जो माना था ना वो 1970 माना था। और इसका जो भी ऑथेंटिक सोर्स होगा ना वो टेलीग्राम पे मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा ऑफिशियल वेबसाइट का। तो उस अकॉर्डिंग, क्योंकि जैसे ही अगर आंसर इस बार NTA एग्जाम लेगा तो उस अकॉर्डिंग जो भी यहाँ पर आंसर होगा उसके ऊपर अगर ऑब्जेक्शन लगाना है तो हमारे पास ऑथेंटिक सोर्स होना चाहिए। तो जो भी ऑथेंटिक सोर्स होगा मैं आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। तो बस इस वीडियो के अंदर इतने क्वेश्चन करते हैं, उम्मीद करता हूँ समझ आए होंगे। मैंने अपनी तरफ से तो शायद सभी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन कर लिए होंगे, फिर भी अगर कोई रहता है कंफ्यूजिंग सा क्वेश्चन तो आप कमेंट कर देना, वहां पे मैं आपका कमेंट पिन कर दूंगा, वरना वहां पे आपके कमेंट का आंसर भी कर दिया जाएगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ते रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।